Hello student, ba program के फोर्थ semester में आपका एक पेपर है हिंदी का बेटा, जिसका नाम है अन्य गद्य विधाएँ। उसमें एक ध्वनि रूपक शामिल किया गया है विष्णु प्रभाकर जी का, जिसका नाम है वैष्णव जन। तो आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे बेटा। पहले तो हमें यही जानना होगा कि ध्वनि रूपक क्या होता है, उसके बाद हम वैष्णव जन पढ़ेंगे बेटा। तो वैष्णव जन जो है ये विष्णु प्रभाकर जी का लिखा हुआ एक ध्वनि नाटक है। ध्वनि नाटक किसे कहते हैं? जो नाटक रेडियो पर प्ले किए जाते हैं उनको ध्वनि रूपक कहते हैं, क्योंकि उनके लिए पात्रों की ज़रूरत नहीं होती है, उसमें केवल साउंड सुनाई देता है आपको, वो ऑडियो प्ले होता है, विजुअल प्ले नहीं होता है बेटे। यानी कि रेडियो के लिए ही तैयार किए जाते हैं, रेडियो के लिए ही लिखे जाते हैं ये। रेडियो का जब आविष्कार हुआ तो नाट्य साहित्य जो था उसके विधान में भी काफ़ी परिवर्तन आया। रेडियो के कारण जो दृश्य काव्य नाटक होते थे, दृश्य श्रव्य काव्य होता था, दृश्य श्रव्य नाटक होते थे, अब वो केवल दृश्य नाटक हो गए। यानी कि जो पहले ऑडियो विजुअल नाटक हुआ करते थे अब वो ऑडियो नाटक हो गए। इस कारण नाट्य साहित्य में रेडियो नाटक एक नया स्वरूप विधान हो गया, यानी कि विजुअल प्ले की जगह ये ऑडियो प्ले हो गए हैं, जिन्हें ध्वनि रूपक कहा जाता है बेटे। काफ़ी बच्चों का एक क्वेरी आ रही थी कि ध्वनि रूपक किसे कहते हैं, तो ध्वनि रूपक वो होते हैं जो आपको नाटक केवल सुनने के लिए मिलते हैं, देखने के लिए नहीं मिलते हैं। तो नाटक जो कि रंगमंच पर अब तक खेले जाते थे, रंगमंच पर जिनके अभिनय किया जाता था, वो अब रेडियो के द्वारा हमें कानों तक पहुंचते हैं, हमारे सुनने के लिए मिलते हैं, देखते नहीं हैं उनको हम। और सफल रंगमंच के लिए संकलन त्रय अनिवार्य माना जाता है बेटा, है ना। लेकिन ध्वनि रूपक में इसकी ज़रूरत नहीं होती है। संकलन त्रय किसे कहते हैं कि जिस जगह पर नाटक हो रहा है, जिस समय में नाटक हो रहा है और किस भाषा में नाटक हो रहा है, वो तीनों का आपस में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आप कोई ऐतिहासिक नाटक प्ले कर रहे हैं तो उसमें भाषा भी उसी तरह की होनी चाहिए, उसी तरह का आपका लोकेशन भी होना चाहिए, वही समय दिखना चाहिए, लोकेशन वही दिखनी चाहिए। तो इसे संकलन त्रय कहा जाता है, कब कहाँ कैसे पूरा होना चाहिए। लेकिन रेडियो में वो चीज़ ज़रूरी नहीं होती है। एक सफल रेडियो नाटककार जो होता है वो प्रभावात्मकता को ध्यान में रखते हुए संकलन त्रय का उल्लंघन भी कर सकता है, क्योंकि उसमें आपको जो है कहीं ना कहीं एक वो एक तरह से एक्सपर्टिज्म होता है उनका, वो कर लेते हैं। मनोवैज्ञानिक चित्रण भी रेडियो नाटक में अत्यंत प्रभावात्मक और सरलतापूर्वक किया जाता है। रेडियो नाटक में दृश्य परिवर्तन भी संगीत या ध्वनि प्रभाव द्वारा अत्यंत आसानी से सूचित किया जाता है। मतलब दृश्य परिवर्तित हो रहा है इसके बारे में भी ध्वनि के द्वारा ही बताया जाता है, आवाज़ के द्वारा, या फिर एक तरीके से जैसे कि कहीं ना कहीं वो इंडिकेशन देते हैं कि सीन चेंज हो रहा है। कई बार जैसे कि मान लीजिए ध्रुव स्वामिनी नाटक था, उसमें जैसे कि वो बात कर रही हैं ध्रुव स्वामिनी, पीछे से घोड़े आ रहे हैं, तो बात करते करते वहाँ पर वो दिखाएंगे कि घोड़ों की टाप सुनाई पड़ेगी आपको धीरे धीरे कि भैया, या बताएंगे कि धीरे धीरे घोड़ों की टाप आती जा रही है। ऐसे वो या तो सिंबलाइज करेंगे या फिर उस आवाज़ को वहाँ पर इफेक्ट देंगे, स्पेशल इफेक्ट देंगे। तो ध्वनि रूपक ये होता है बेटा।
इन्हीं विशेषताओं के कारण रेडियो नाटक रंगमंच की बजाय ज़्यादा स्वच्छंद होते हैं। स्वगत कथन भी जो कि अपने आप में बोल रहे होते हैं, वो देखने की बजाय सुनने में आपको रेडियो पर ज़्यादा अच्छे लगते हैं। हिंदी के कुछ विद्वान रेडियो नाटक को रेडियो एकांकी या ध्वनि एकांकी कहते हैं। हिंदी में बहुत से विद्वान हैं जो कि इसे रेडियो एकांकी या ध्वनि एकांकी कहते हैं, क्योंकि रेडियो का जो नाटक होता है उसका कलेवर छोटा होता है, छोटे नाटक होते हैं, क्योंकि रेडियो पर आप बेटा बहुत समय तक, बहुत लंबे समय तक नाटक नहीं सुन सकते हैं एक बार में। तो रेडियो नाटक जो होते हैं, एक सफल रेडियो नाटक 20 मिनट से लेकर के एक घंटे तक का माना जाता है। इसमें ज़रूरत के हिसाब से एक या ज़्यादा दृश्य हो सकते होते हैं। ये दृश्य छोटे बड़े कैसे भी हो सकते हैं। इससे ज़्यादा लंबा नाटक है तो उसे फिर बेटा सीरियल की तरह सीरीज़ में दिखाया जाता है। तो ज़रूरत को ध्यान में रखते हुए उसमें पाँच पंक्तियाँ भी हो सकती हैं, पाँच सौ पंक्तियाँ भी हो सकती हैं। नाटक छोटा सा भी हो सकता है और लंबा भी हो सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होता है। साथ में तीन अंकों के रंगमंचीय नाटक भी रेडियो पर प्रसारित किए गए हैं कई, जिससे कि ये स्पष्ट होता है कि रेडियो नाटक जो है वो रेडियो एकांकी या ध्वनि एकांकी नहीं है, उसको केवल ऐसा मान लिया गया है। रेडियो नाटक को रेडियो एकांकी या ध्वनि एकांकी मानने का एक कारण ये भी है कि हिंदी में जितने भी नाटक मिलते हैं, लघु नाटक जितने मिलते हैं, जितनी भी लघु नाटिकाएँ हैं, उनको रंगमंच की नहीं मिल पाता है, उनको प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है कि उनको प्ले किया जा सके, इसलिए उन्हें रेडियो पर ही प्रसारित किया जाता है। इसके अलावा कभी-कभी नाटक में दृश्य और श्रव्य संकेत भी मिलते हैं, जिसके कारण रंगमंचीय नाटक जो होते हैं वो रेडियो नाटक को प्रभावित करती हैं। इसीलिए हिंदी के प्रकाशित नाटकों को देखकर उनमें कौन से नाटक रंगमंचीय नाटक हैं, कौन से नाटक रेडियो जो है रेडियो नाटक हैं, ये कहना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि सभी में ध्वनि के जो सिंबल होते हैं, ध्वनि के इंडिकेशन, साज सज्जा के इंडिकेशन दिए जाते हैं। तो रेडियो नाटक का मूल आधार ध्वनि होता है बेटा, आवाज़ पर ही चलते हैं ये। रेडियो नाटक में ध्वनि के द्वारा ही अभिव्यक्ति की जाती है। ध्वनि के बाद बता करके ही सब कुछ किया जाता है कि इसके चेहरे के भाव कैसे थे, गुस्से में बोला, प्यार से बोला, कैसे बोला, कैसा दिख रहा था, क्या जगह है, सब कुछ ध्वनि से ही समझाया जाता है। तो रेडियो नाटक में भाषा ध्वनि, ध्वनि प्रभाव और वाच्य ध्वनि, इन तीन प्रकार की ध्वनियों का उपयोग किया जाता है। भाषा ध्वनि यानी कि भाषा में कोई बोल रहे हैं। दूसरा ध्वनि प्रभाव यानी कि साउंड इफेक्ट, जिसे मैंने कहा कि घोड़ों की टाप की आवाज़ सुनाई पड़ गई या पानी के गिरने की आवाज़ सुनाई दी, बिजली कड़कने की आवाज़ सुनाई दी, इन्हें साउंड इफेक्ट कहते हैं। ध्वनि प्रभाव तीसरे होते हैं वाच्य ध्वनि, जिसमें कोई व्यक्ति बोलता है और बताता है कि क्या हो रहा है। डायलॉग नहीं होते हैं, डायलॉग के अलावा जो बताया जाता है किसी सीन के बारे में वो वाच्य ध्वनि होती है। इन तीन तरह की ध्वनियों का इस्तेमाल रेडियो नाटक में किया जाता है। अब रेडियो नाटक में भाषा का बहुत महत्वपूर्ण स्थान होता है बेटे, क्योंकि भाषा लिखित ना होकर के भाषित होती है, आम बोलचाल की भाषा होती है, प्रवाह प्रवाहयुक्त भाषा होती है, सजीव भाषा होती है, संवाद के रूप में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। और संवाद इसलिए महत्वपूर्ण होते हैं कि उनके सामने रंगमंच नाटकों की तरह दर्शक बैठे हुए नहीं होते हैं, फेस एक्सप्रेशंस नहीं दिख रहे होते हैं, इसलिए उन्हें बोलने से ही सब कुछ जो है साबित करना होता है। कई बार ऐसा होता है ना बेटे कि आप कहना फ़ोन पर कुछ चाहते हैं और सामने वाला कुछ और समझता है, क्योंकि उसको आपके फेस एक्सप्रेशंस नहीं दिख रहे होते हैं। तो ध्वनि नाटक को प्ले करते टाइम रेडियो पर इस बात का खास तौर पर ध्यान रखना होता है कि कई लोग अर्थ का अनर्थ न समझें।
जो संवाद की हर स्थिति को स्पष्ट करना पड़ता है। कभी कभी भाषा का इस्तेमाल रेडियो नाटक में नरेशन के रूप में भी किया जाता है, जिससे वातावरण तैयार किया जाता है, नरेट किया जाता है, मतलब चीज़ों को जोड़ना, उनको एक तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना, ये सारे के सारे काम रेडियो में जो नरेटर होते हैं या रेडियो जॉकी जिन्हें कहा जाता है वो लोग करते हैं। ध्वनि प्रभाव रेडियो नाटक में सजीवता लाने के लिए किया जाता है, जैसे कि पहले मैंने एक एग्जाम्पल दिया था घोड़े की टाप, ताकि उसमें थोड़ी सी अलाइव लगे और थोड़ा सा लाइव लगे। ध्वनि प्रभाव पर ही नाटक की सफलता अवलंबित होने के कारण रेडियो नाटक में इस तत्व की उचित उपयोगिता करना आवश्यक है। इसको सही इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी होता है। और साथ में वाच्य ध्वनि का मतलब होता है वाक्य संगीत। रेडियो नाटक में अनिवार्य अंग होता है। रेडियो नाटक में बाह्य संगीत महत्व पृष्ठभूमि निर्माण करने में तथा दृश्य परिवर्तन में अत्यंत उपयोगी होती है। मतलब एक तरह से बैकग्राउंड म्यूजिक जो होता है वो भी बहुत इस्तेमाल किया जाता है। संवादों को प्रभावी करने के लिए भी, बनाने के लिए भी एक जो बैकग्राउंड म्यूजिक होता है, जैसे कि बाह्य संगीत कहा जाता है, उसका इस्तेमाल किया जाता है। आपने देखा होगा कई बार कोई दुखी होकर के कोई बात कह रहा है तो उसके पीछे सैड म्यूजिक बज रहा होता है, बहुत खुश होकर बोल रहा होता है तो उसके पीछे कुछ एक तरह से जॉयफुल म्यूजिक बज रहा होता है। तो ये चीज़ें इसी वजह से होती हैं बेटा। तो रंगमंच नाटक और रेडियो नाटक में नाट्य विषय में समानता होती है, लेकिन कथानक निर्माण, चरित्र की ओर विशेष सतर्क रेडियो नाटक को रहना पड़ता है। रेडियो नाटक का कथानक बहुत तेज़ी से चलता है, उसमें आपके पास दृश्य होते हैं जितने भी, उन सबको श्रृंखलाबद्ध करना होता है, संतुलित होते हैं, तेज़ी से चलाना होता है उसको, जबकि जो रंगमंचीय नाटक होते हैं वो थोड़ा सा उनकी रफ्तार धीमी भी हो सकती होती है। तो कथानक जो होता है अंत तक श्रोताओं को आकृष्ट करने वाला होना चाहिए, मतलब आखिर तक जोड़े रखे, ऐसा ना हो कि जो श्रोता है वो उसको बीच में ही छोड़कर चलते हैं। उसमें पूरा का पूरा एक तरह से एक ऐसी एक तारतम्य होना चाहिए कि लोग उसको पूरा आखिर तक सुनना चाहें। इससे अप्रासंगिक श्रृंखलाहीन दृश्यों का कोई स्थान नहीं होता। ऐसे जो दृश्य होते हैं जो कि रेलिवेंट नहीं है, उनकी उसमें कोई जगह नहीं होती है। एक एक डायलॉग, एक एक बात पूरी तरह से प्ले से रेलिवेंट होती है। साथ ही पात्रों का चरित्र चित्रण भी जो होता है वो रेडियो नाटककार जो होता है अपने डायलॉग से ही करता है। तो पात्र ऐसे होने चाहिए कि श्रोता उनकी भाषा और शब्दों को अभिव्यक्त करने के ढंग से ही पहचान जाए कि कौन बोल रहा है। भाषा जो है उसी से पहचान जाए कि कौन सा पात्र बोल रहा है। विषय वस्तु की दृष्टि से रेडियो नाटक के सामाजिक, ऐतिहासिक, मनोवैज्ञानिक, काल्पनिक कई प्रकार हो सकते हैं। और शिल्प की दृष्टि से रेडियो नाटक के क्या-क्या प्रकार हो सकते हैं? नाटक, रूपक फैंटेसी, रेडियो रूपांतर, मोनोलॉग, संगीत रूपक, झलकियाँ। इनके बारे में मैं यहाँ बहुत डिटेल में नहीं बता रही हूँ बेटा, इनका मैं अलग से वीडियो बना दूंगी क्या होते हैं, क्योंकि फिलहाल आपके सिलेबस में इससे ज़्यादा पूछा भी नहीं गया है बेटा। रेडियो नाटक का कथानक रंगमंचीय नाटक की बजाय अत्यंत सुसंबद्ध और संतुलित होता है। इसका कथानक जो होता है बहुत कसा हुआ होता है, कहीं भी कोई भी एक्स्ट्रा डायलॉग नहीं होता है। रेडियो रूपक रेडियो नाटक की तरह विषय अनुसार अपना रूप बदलता रहता है। इन सब पर थोड़ा थोड़ा सा मैंने आपको बता दिया बेटा। रेडियो नाटक जो होता है नाटक की बजाय बहुत सुसंबद्ध होता है। रेडियो रूपक जो होता है वो रेडियो नाटक की तरह विषय अनुसार अपना रूप बदलता रहता है। इसके माध्यम से किसी भी बात का प्रसारण किया जा सकता है, प्रधान बात का प्रसारण किया जाता है रेडियो रूपक में। इसके लिए कथानक और चरित्र की अनिवार्यता नहीं होती है। रेडियो रूपक में आप कोई सूचना है, कोई समाचार है, समाचार भी आपके रेडियो रूपक कहलाते हैं, उसमें कोई कथानक नहीं होता, कोई चरित्र नहीं होते हैं।
फैंटेसी कहते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इमेजिनरी नाटक होते हैं, जैसे कि कोई बहुत ही कल्पनाओं के आधार पर परियों की कहानी सुना रहा है तो उसको आप फैंटेसी कहेंगे। मोनोलॉग या एक पात्री नाटक वो होता है जिसमें एक ही पात्र होता है, पूरा पूरा नाटक वो बता रहा होता है, या तो बैकग्राउंड में बता रहा होता है या मैं शैली में बता रहा होता है। कई बार यात्रा वृत्तांत होते हैं, वो मोनोलॉग होते हैं, यानी कि पूरे के पूरे नाटक में एक ही व्यक्ति बोल रहा होता है और वही पूरी की पूरी कहानी आपको नरेट कर रहा होता है। झलकियाँ जो कहते हैं, झलकियाँ में कोई एक कहानी नहीं होती है, बहुत सारे छोटे छोटे दृश्य प्रस्तुत किए जाते हैं। और संगीत रूपक जो होते हैं उनमें संगीत की प्रधानता होती है, संगीत ज़्यादा होता है। और रेडियो रूपांतर में रंगमंचीय नाटक या फिर एकांकी कहानी, उपन्यास वगैरह को रेडियो नाटक बना करके प्रसारित किया जाता है। तो रेडियो नाटक का जन्म जो है वो पाश्चात्य देशों से ही माना जाता है, वहीं से सबसे पहले शुरुआत हुई थी। ऐसा माना जाता है कि फरवरी 1923 में शेक्सपियर का जूलियस सीजर जो एक था वो रेडियो पर प्रसारित किया गया था, उसका एक दृश्य। इसके बाद कई नाटक प्रसारित किए गए। हिंदी की बात करें तो हिंदी में बेटा 1936 में 1936 में दिल्ली केंद्र से, ऑल इंडिया रेडियो के दिल्ली केंद्र से एक बंगला नाटक को प्रसारित किया गया था। जो है बंगला नाटक पहले हुआ था और रंगमंचीय नाटक था जो कि पहले इसमें रंग संकेत, दृश्यांतर सभी रंगमंचीय ढंग के थे, उसको रेडियो पर प्रसारित किया गया था। प्रारंभिक हिंदी रेडियो नाटकों पर रंगमंच नाटकों का बहुत ज़्यादा प्रभाव दिखाई पड़ता है। बेटा शुरू शुरू में रंगमंचीय नाटक का बहुत ज़्यादा प्रभाव था। दस साल तक नाटककारों ने यह अनुभव किया कि रेडियो नाटक और रंगमंचीय नाटक दोनों स्वतंत्र रचना विभाग, दोनों का स्वतंत्र रचना विधान है, मतलब कि दोनों का एक इंडिपेंडेंट है, अलग अलग है एक तरीके से। दस साल के बाद ये चीज़ हुई कि शायद हमें रेडियो नाटक अलग तरीके से लिखने चाहिए और रंगमंचीय नाटक अलग तरीके से लिखने चाहिए। दस साल तक एक जैसा सही चल रहा था बेटा। तो दिल्ली, लखनऊ आदि जो केंद्र थे, हाँ एक मिनट, आकाशवाणी द्वारा प्रसारित होने वाला हिंदी का सफल नाटक आचार्य चतुरसेन शास्त्री का राधा कृष्ण माना जाता है हिंदी का। इस तरीके से जो स्वतंत्रता से पूर्व बहुत ही कम रेडियो नाटक हमारे यहाँ दिखाई पड़ते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस में भी हमारे यहाँ जब देश आज़ाद हुआ तब भी आकाशवाणी केंद्र बहुत कम थे। दिल्ली, लखनऊ वगैरह जो केंद्र थे भी वहाँ पर भी हिंदी की बजाय उर्दू भाषा का ज़्यादा बोलबाला हुआ करता था उस टाइम पर, और इसी वजह से हिंदी रेडियो नाटकों का वहाँ पर कमी ही दिखती थी बेटा। आज के रेडियो नाटक रंगमंचीय नाटकों से बिल्कुल अलग तरह के दिखाई देते हैं। उपेंद्र नाथ अश्क, उदय शंकर भट्ट, राम कुमार वर्मा, ये सब रंगमंचीय नाटक के साथ साथ सफल रेडियो नाटक भी बना रहे थे। विष्णु प्रभाकर, हरिश्चंद्र रत्नाकर, प्रभाकर माचवे, करतार सिंह दुग्गल, गिरिजा कुमार माथुर, अमृतलाल नागर वगैरह जो नाटककार हैं, इन्होंने रेडियो नाटक बहुत सारे लिखे हैं, इसमें अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। और हिंदी में सफल रेडियो नाटकों का निर्माण बहुत ही कम दिखाई पड़ता है बेटा, बहुत कम है जो कि सिर्फ रेडियो के लिए लिखे गए हैं। इसका एक कारण ये भी है कि एक जो नाटक रंगमंच के हिसाब से लिखे जाते हैं उनको भी कहीं ना कहीं रेडियो पर दिखा दिया जाता है, रेडियो पर सुना दिया जाता है, तो स्पेशल रेडियो के लिए लिखे गए नाटक बहुत कम होते हैं। तो रेडियो नाटक के शिल्प की ओर बहुत कम लोग ध्यान देते हैं। इसी वजह से जो नाटक होते हैं, नाटक के नाम से यही माना जाता है कि बेटा रंगमंच पर खेला जाएगा।
रंगमंचीय नाटक जो होते हैं उनको जगह एक जगह दिखाया जाता है, उसके बाद जो रे उनको कई जगह दिखा सकते हो आप, लेकिन जो रेडियो नाटक एक बार प्रसारित हो गया उसके बाद उसकी महत्ता कम हो जाती है, क्योंकि ऑल इंडिया रेडियो पर जिस नाटक को आपने एक बार सुना दिया उसे आप बार बार तो नहीं सुना सकते हैं। इसी तरीके से कई बार नाटककार जो होते हैं एक पंथ दो काज वाली बात करते हैं कि रेडियो नाटक के रूप में लिखते हैं, लेकिन प्रकाशन के टाइम पर उसको रंगमंचीय नाटक के रूप में कन्वर्ट कर देते हैं, तो इससे वो रेडियो नाटक नहीं रह जाता है। तो इस कारण भी हमारे पास रेडियो नाटक कम होते हैं। तो रेडियो नाटक रंग रंग नाट्य शिल्प से अलग तरह की रचना होती है, आज की तारीख में यह मान लिया गया है। और हिंदी में जीवित रंगमंच परंपरा का काफ़ी कम दिखाई, काफ़ी कमी दिखाई पड़ती है। इसकी वजह से प्रथम श्रेणी के रंगमंचीय नाटकों की भी कमी दिखाई पड़ती है। अभिनय नाटकों की भी, अभिनय नाटकों की परंपरा भी सफल रेडियो नाटक के निर्माण में अवरोध का काम करती है। मतलब कि नाटक ज़्यादातर ऐसे लिखे जाते हैं कि जिनका जिन पर अभिनय किया जा सके, रेडियो के हिसाब से कम लिखे जाते हैं। हिंदी में रेडियो नाटक की प्रगति संतोषजनक ना होते हुए भी निराशाजनक नहीं है। फिर भी ऐसा नहीं है कि हम निराश हों इसकी प्रगति को देख करके, रेडियो नाटक की प्रगति को देख करके अभी भी हम इसके लिए निराश नहीं हो सकते। आज़ादी के बाद से ही इसका इस्तेमाल शुरू हो गया था, तो बहुत सारे रेडियो नाटक जो हैं काफ़ी सफल भी रहे हैं। तो इसी तरह का एक नाटक है वैष्णव जन, जो कि आपके सिलेबस में शामिल किया गया है। ये विष्णु प्रभाकर का लिखा हुआ ध्वनि नाटक है। तो इसकी हम प्रतिपाद्य पढ़ लेते हैं बेटा। वैष्णव जन नरसिंह मेहता का एक भजन है। हमारे इस देश में ऐसे ऐसे महापुरुष पैदा हुए, एक ऐसे महापुरुष पैदा हुए हैं जिन्हें वैष्णव जन कहा जा सकता है। उनका नाम था मोहनदास करमचंद गांधी। तो यहाँ पर विष्णु प्रभाकर जी कहते हैं कि हमारे देश में महापुरुष पैदा हुए हैं मोहनदास करमचंद गांधी, जिन्हें हम वैष्णव जन कह सकते हैं, क्योंकि जो वैष्णव जन ते तेने कही है ये पीर पराई जाने रे, जो आपका जो भजन है उसमें कहा गया है कि जो दूसरों की पीर को समझते हैं उन्हें वैष्णव जन कहिए। तो इस हिसाब से हम मोहनदास करमचंद गांधी को वैष्णव जन कह सकते हैं। उनके चिंतन के केंद्र में मनुष्य का सर्वाधिक विकास था। वो हमेशा मनुष्य का सबसे ज़्यादा विकास हो इसी बात का चिंतन किया करते थे। उन्होंने खुद कहा, वेद पढ़ने से वरना आश्रम धाम का पालन करने से, कंठी पहनने से या तिलक लगाने से वैष्णव जन नहीं होगा। पाखंडी ये सब कर सकता है पर वह पर पीड़ा का निवारण नहीं कर सकता। मतलब पाखंडी व्यक्ति जो होगा वो माला लगा पहन सकता है, तिलक लगा सकता है, कंठी पहन सकता है, लेकिन वो दूसरे की पीड़ा का दूर करने की कोशिश नहीं करेगा। पाखंड के रहते चंचल चित्त को निश्चल नहीं किया जाता। उसके अंदर पाखंड है इसलिए वो अपने चंचल चित्त को, अपनी वृत्तियों को कंट्रोल नहीं कर पाता है। गांधी जी से अधिक दूसरे के दर्द को समझने वाला कौन है? उन्हें राष्ट्रपिता भी कहते हैं। उन्हें राष्ट्रपिता भी कहा जाता है गांधी जी को। उन्होंने देश को स्वाधीन कराया, परंतु इसका लक्ष्य सिर्फ देश की, सिर्फ राजनीतिक स्वाधीनता नहीं थी। उन्होंने देश को आज़ाद कराने में पूरे के पूरे योगदान दिया, लेकिन उनका मकसद राजनीतिक स्वाधीनता नहीं थी। उनका वास्तविक अर्थ में तो मकसद था मनुष्य का दुख दर्द दूर किया जाए, और स्वाधीनता तो एक उसके बीच में एक माध्यम मात्र थी कि हम स्वाधीन हो जाएंगे तो मनुष्य का दुख दर्द दूर हो जाएगा।
बार बार उन्होंने मनुष्य का दुख दर्द दूर करने के लिए प्राणों की बाजी लगाई। कई बार उन्होंने अपनी प्राण जान जोखिम में लगाए। छोटे से छोटे व्यक्ति के लिए अपनी करुणा का स्रोत बढ़ाया। छोटे से छोटे व्यक्ति के लिए उनके मन में करुणा हुआ करती थी। लेखक ने लिखा है, जब वो जेल में थे तो उनकी सेवा के लिए एक कैदी उनके पास रहता था। उनकी भाषा तक न समझता था। उनके पास एक कैदी था, उनकी भाषा भी नहीं समझता था। एक दिन उसको बिच्छू ने काट लिया तो रोता हुआ गांधी जी के पास आया। वो बड़े सहज भाव से उसके घाव को धो करके उस पर उन्होंने अपना मुँह लगा दिया और डंक खींच लिया। अपने मुँह से उसके घाव में से जो बिच्छू का डंक था उसे खींच लिया। अब ये गरीब आदमी जो था, इसने ऐसा प्रेम कभी देखा ही नहीं था, तो वो तो महात्मा गांधी का भक्त हो गया। तो गांधी जी हर बार मनुष्य की समस्याओं को दूर करने के लिए जो भी हो सकता होता था वो किया करते थे और मनुष्य की सेवा स्वराज से बढ़कर है, ऐसा उनका मानना था। मतलब आज़ादी से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि हम सब एक दूसरे की सेवा करने का प्रण लें। गांधी जी के लिए हर काम से बढ़कर था सेवा करना। तो सत्य के मार्ग पर चलने के लिए वो हमेशा तैयार रहते थे। वो हमेशा ही सत्य के मार्ग को चुनते थे। उनके सामने चाहे कोई भी कन्फ्यूजन हो, जो चीज़ उन्हें सच लगती थी वो उसी को किया करते थे। उन्होंने कहा कि मैं सत्य के अतिरिक्त किसी और से स्वराज नहीं चाहता। मतलब वो चाहते हैं कि स्वराज हो तो सत्य का राज आए। हमारे यहाँ चौरा चौरी और मुंबई में जो कुछ हुआ, चौरा चौरी में क्या हुआ था कि बेटा जो उनका आंदोलन था हिंसक हो गया था, तो उन्होंने आंदोलन वापस ले लिया था। अहिंसा की कीमत पर तो मैं भारत के लिए स्वाधीनता लेना स्वीकार नहीं करूँगा। उन्होंने कहा कि मैं अहिंसा की कीमत पर, मतलब अहिंसा के दम पर ही स्वाधीनता चाहूँगा। अगर हिंसा हो रही है तो मुझे आज़ादी नहीं चाहिए। वो बोले मुझे विश्वास है कि देश ने अहिंसा की शिक्षा को स्वीकार नहीं किया, इसलिए मुझे तुरंत सत्याग्रह आंदोलन रोक देना चाहिए। उन्होंने कहा कि मुझे यकीन हो गया है कि मेरे देश ने अभी अहिंसा की शिक्षा को स्वीकार नहीं किया है, लोग हिंसक हो रहे हैं, इसलिए मैं इस सत्याग्रह को तुरंत रोक रहा हूँ। क्योंकि गांधी जी के लिए सत्य और अहिंसा सबसे ऊपर हुआ करती थी। सत्य संपूर्ण वस्तु है, सत्य ही सत्य का शेष है। मतलब वो कहते थे सत्य अपने आप में संपूर्ण चीज़ है, सत्य में से कुछ घटेगा भी तो सत्य ही बचेगा। और इसी सच का उन्होंने अपने जीवन में भर पालन किया। जब वो दक्षिण अफ्रीका में थे, वकालत कर रहे थे, तो एक खूनी व्यक्ति उनके पास आया, उनकी शरण में आया। वो चाहता था कि महात्मा गांधी उसकी पैरवी करें, उसका केस लड़ें। उन्होंने उसके मामले को देखा, अच्छी तरह से पढ़ा, जानने की कोशिश की, लेकिन जब उनको ये यकीन हो गया कि वो आदमी जो है वो खूनी है, उसने सचमुच खून किया है, तो उससे बोले मैं तुम्हारा बचाव नहीं कर सकता, तुमने सचमुच खून किया। तो गांधी जी सत्य के उपासक हुआ करते थे, हमेशा उन्होंने सत्य का पालन किया। इस प्रकार महात्मा नाटक में गांधी जी के सिद्धांतों को व्यक्त किया गया। गांधी जी के सिद्धांतों का ही यहाँ पर वर्णन किया गया है। उनके आदर्श, नैतिकता, ईमानदारी को यथार्थ रूप से चित्रित किया गया है। कहा गया है कि वैष्णव वो होता है जो लोभ रहित होता है, कपट रहित होता है, काम रहित, क्रोध रहित होता है। ऐसे वैष्णव का दर्शन करने से इकहत्तर पीढ़ियाँ तर जाती हैं। मतलब ऐसे वैष्णव जन का अगर आपने दर्शन भी कर लिया तो इकहत्तर पीढ़ियाँ तर जाती हैं, यानी कि उनका उद्धार हो जाता है। गांधी जी इस भावना से बढ़कर मूल्यवान और कुछ नहीं। गांधी जी की इस सत्य की मूल भावना से बढ़कर और कुछ भी नहीं है। अहंकार और भला करने की अभिमान से शून्य तथा पूर्ण दयालुता ही धर्म का सर्वोच्च रूप है। यानी कि अहंकार नहीं है उनमें और सबका भला करते हैं, लेकिन इस कारण भी उनके अंदर कोई घमंड नहीं है।
ईश्वर ने अपने दीवानों को अजीब अजीब वेश में दुनिया में भेज दिया और कह दिया तो तुम ऐसे ज्ञान का प्रसार करो जो समय से पूर्व हो तो तुम ऐसे ज्ञान का प्रसार करो जो वक्त से पहले हो। तो यही काम गांधी जी ने किया, सब सुख दिल खोलकर सहो, सब दुख दिल खोलकर सहो और परिवर्तन का मार्ग साफ करो। मतलब कि सारे दुख को दिल खोल करके सह जाओ और परिवर्तन के रास्ते को साफ करो, मतलब परिवर्तन लाओ दुनिया में। ईश्वर के ये दीवाने ही वैष्णव जन होते हैं। गांधी जी भी उन्हीं में से एक थे। ये होना ही उनका सत्य था, मतलब वैष्णव जन होना ही उनका सत्य था। वैष्णव जन में विष्णु प्रभाकर जी ने इस ध्वनि रूपक में युवा शक्ति को नैतिक मूल्यों के प्रति प्रेरित करने की कोशिश की है कि युवा शक्ति को, युवाओं को नैतिक मूल्यों के लिए हमेशा इंस्पायर्ड रहना चाहिए। रूपक की जो शुरुआत होती है गांधी जी के प्रिय भजन से होती है। वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीर पराई जाने रे। उनके अंतर को वाणी देने वाला ये भजन मानो उन्हें अज्ञान और जड़ता से बढ़ने के लिए, लड़ने के लिए शक्ति प्रदान करता है। दक्षिण अफ्रीका हो या भारत हो, दोनों ही जगह वो बिना थके, बिना डरे, बिना रुके लगातार डटे रहे। तो स्वर और सूत्रधार के माध्यम से लेखक ने वैष्णव जन वास्तव में किसे कहा जाए, ये बात स्पष्ट करने की कोशिश की है। उन्होंने लिखा है कि वेद पढ़ने वाले, आश्रम धर्म का पालन करने वाले, कंठी पहनने, तिलक लगाने वाला एक व्यक्ति पाखंडी हो सकता है, लेकिन वैष्णव जन कभी भी पाखंड नहीं करता है। बाह्य वेशभूषा धारण करने से वैष्णवी दिखावा आ सकता है, लेकिन गुण नहीं आ सकते हैं। एक श्रेष्ठ वैष्णव जन में पाए जाने वाले गुणों का वर्णन करते हुए लेखक कहते हैं कि गांधी जी एक सच्चे वैष्णव थे। सत्य, अहिंसा, प्रेम, ईश्वर के प्रति सच्ची भक्ति, पर दुख कातरता, पर दुख भंजक, जन सेवा, नम्रता, अहम त्याग, कथनी और करनी में अभेद, पर निंदा न करना, त्याग भावना, इच्छा शक्ति, अपराध स्वीकृति, माया से परे, निर्भीक, आत्मविश्वासी और मिष्टभाषी, इन सब गुणों से युक्त व्यक्ति ही सच्चा वैष्णव जन हो सकता है। और उन्होंने ये सभी के सभी गुण महात्मा गांधी में देखे थे। तो बापू के हृदय का जो प्रेम था वो सबके लिए था, चाहे वो कोरी जो है कोढ़ी परशुराम शास्त्री हो या फिर वो सेवक जिसके घाव से उन्होंने बिच्छू का डंक अपने मुंह से निकाला था। उन्होंने जीवन भर अहम से मुक्ति पाने का प्रयोग जारी रखा, मतलब उनके मन में घमंड ना आने पाए, इस बात की वो हमेशा कोशिश करते रहे। उनका कहना था कि सत्य ही संपूर्ण वस्तु है, सत्य ही अपने आप में पूर्ण है। सत्य के बाद अगर सत्य माइनस भी कर दिया जाए तो सत्य ही बचेगा। इसी सत्य को उन्होंने अपने जीवन में समा लिया था, चाहे दक्षिण अफ्रीका में वकालत कर रहे थे वो या फिर भारत में रहे। तो एक प्रसंग और यहाँ पर लिया है विष्णु प्रभाकर जी ने, वो कहते हैं कि दक्षिण अफ्रीका में जब महात्मा गांधी वकालत कर रहे थे तो एक खूनी व्यक्ति उनके पास आया, अपना केस वो चाहता था कि महात्मा गांधी उसकी पैरवी करें। उन्होंने उसके केस का अध्ययन किया, उसको स्टडी किया, उनको यकीन हो गया कि ये व्यक्ति सच में खूनी है। तो उन्होंने उसको क्लियर कह दिया कि मैं तुम्हारा बचाव नहीं कर सकता क्योंकि तुमने सचमुच खून किया है। तो गांधी जी सत्य के उपासक थे। इस तरीके से गांधी जी ने नाटक में विष्णु प्रभाकर जी ने इस नाटक में गांधी जी के सिद्धांतों को व्यक्त किया है, उनके आदर्श, उनकी नैतिकता, उनकी ईमानदारी को पूरी तरह से चित्रित करने का प्रयास किया है। उन्होंने इसमें यह भी कहा कि वैष्णव वो है जो लोभ रहित होता है, कपट रहित होता है, काम रहित, क्रोध रहित होता है। ऐसे वैष्णव जन का दर्शन करने से इकहत्तर पीढ़ियाँ तर जाती हैं, यानी कि इकहत्तर पीढ़ियों का उद्धार हो जाता है। गांधी जी इस भावना से बढ़कर मूल्यवान, गांधी जी की इस भावना से बढ़कर के मूल्यवान कोई और चीज़ नहीं हो सकती है, जो कि वो लोभ रहित हैं, कपट रहित हैं, काम रहित हैं, क्रोध रहित हैं। अहंकार और भला करने की अभिमान से शून्य, मतलब कि उनके अंदर अहंकार नहीं था और किसी का भला करने के बाद उनमें अभिमान नहीं आता था। पूर्ण दयालुता ही उनके धर्म का सर्वोच्च रूप था। ईश्वर ने अपने दीवानों को अजीब अजीब भेष में दुनिया में भेज दिया और कह दिया, जाओ तुम ऐसे ज्ञान का प्रचार करो जो समय से पूर्व हो, यानी कि वक्त से पहले जाकर के किसी बात को कहना है, यानी कि ऐसी बात कहना जिसे बाद में सब लोग माने। ऐसा ही कुछ गांधी जी ने किया। सब दुख दिल खोलकर सहो और परिवर्तन का मार्ग साफ करो। सारे के सारे दुखों को दिल खोल कर सह लो और परिवर्तन के रास्ते को साफ कर दो ताकि वहाँ चेंजेस आ सके। ईश्वर के ये दीवाने ही वैष्णव जन होते हैं और गांधी जी उन्हीं में से एक थे। उन, ये उनका होना ही उनका सत्य था। वैष्णव जन में जो निबंध है उसमें जो एक तरह से ध्वनि रूपक है, इसमें विष्णु प्रभाकर जी ने युवा शक्ति को नैतिक मूल्यों के प्रति प्रेरित करने का प्रयास किया। उन्होंने चाहा है कि वो महात्मा गांधी की जो चर्चा कर रही हैं उसे युवा शक्ति इंस्पायर्ड हो, मोटिवेट हो। रूपक का शुरुआत जो उन्होंने किया रूपक की, वो गांधी जी का जो भजन है, प्रिय भजन है, वैष्णव जन तो तेने कहिए जो पीर पराई जाने से की है उन्होंने। इसके अंतर को वाणी देने वाला, मतलब उनके अंतर को वाणी देने वाला ये जो भजन था, उन्हें अज्ञान और जड़ता से लड़ने के लिए शक्ति प्रदान करता था। कि वैष्णव जन तो तेने कहिए जो पीर पराई जाने रे, ये कहीं ना कहीं उनको शिक्षा देता था कि दूसरों की पीर को अपनी पीर समझो, एम्पैथेटिक हो जाओ, और उन्हें अज्ञानता और जड़ता से लड़ने के लिए शक्ति प्रदान करता था। दक्षिण अफ्रीका हो या भारत हो, बिना थके बिना डटे वो बराबर लग, बिना डरे वो लगातार डटे रहे अपने मार्ग पर। स्वर और सूत्रधार के माध्यम से, स्वर है और सूत्रधार है, इनके माध्यम से लेखक ने वैष्णव जन वास्तव में किसे कहा जाए ये बात स्पष्ट करने का बिल्कुल सफल प्रयास किया है और कर भी दिया है। वेद पढ़ने वाला व्यक्ति या फिर आश्रम धर्म का पालन करने वाला व्यक्ति, कंठी पहनने वाला, तिलक लगाने वाला व्यक्ति पाखंडी हो सकता है, लेकिन कोई वैष्णव व्यक्ति जो उसे वैष्णव जन कहा जाता है वो पाखंडी नहीं हो सकता है। बाह्य वेशभूषा धारण करने से वैष्णवी दिखावा आ सकता है, लेकिन गुण नहीं आ सकते हैं। एक श्रेष्ठ वैष्णव जन में पाए जाने वाले गुणों का वो वर्णन करते हैं, कहते हैं कि महात्मा गांधी एक सच्चे वैष्णव जन थे। उनके अंदर सत्य, अहिंसा, प्रेम, ईश्वर के प्रति सच्ची भक्ति, पर दुख कातरता, पर दुख भंजक, जनसेवा, नम्रता, अहम त्याग, कथनी करनी में अभेद, पर निंदा ना करना, त्याग भावना, इच्छा शक्ति, अपराध स्वीकृति, माया से परे, निर्भीक, आत्मविश्वासी और मिष्ट भाषी, ये सारे के सारे गुण थे और इन गुणों से युक्त व्यक्ति ही सच्चा वैष्णव जन हो सकता है। इसलिए महात्मा गांधी जो थे वो वैष्णव जन थे, ऐसा विष्णु प्रभाकर जी ने साबित किया है अपने इस ध्वनि रूपक में।
बापू के हृदय का प्रेम सबके लिए था, चाहे कोड़ी परशुराम शास्त्री हो या फिर वो सेवक जिसके घाव से उन्होंने बिच्छू का डंक मुँह से निकाला था। उन्होंने जीवन भर अहम से मुक्ति पाने का प्रयोग जारी रखा। उन्होंने हमेशा यह कोशिश की कि उनको कभी भी घमंड ना हो, बर्तन मांजे, पानी भरा, दूसरों का मैला साफ किया, जीवन भर गंदे को साफ करते रहे। उन्होंने कभी किसी की निंदा नहीं की, दूसरों के अपराध को भी खुद ओढ़ लिया, मान लिया कि ये मेरा अपराध था। सूत काटने वाला उनका प्रसंग सत्य के प्रति, कर्म के प्रति एक और प्रयोग सिद्ध हुआ। सूत काटने वाला उनका प्रसंग भी यहाँ पर बताया गया है बेटे। शांत स्थिर चित्त और भयंकर से भयंकर कष्ट में भी वो कभी डगमगाते नहीं थे। उनके जीवन में चौरी चौरा कांड जब हुआ तो उनकी निश्चलता की परीक्षा साबित हुआ एक तरीके से। राजशाही के प्रति उनका जो संघर्ष हुआ था, जो हिंसात्मक रूप ले रहा था, राजा राजशाही के खिलाफ यानी कि अंग्रेजों के खिलाफ जो आंदोलन कर रहे थे, सत्याग्रह चल रहा था, वो हिंसक हो गया। तो ये देख करके वो खुद को रोक नहीं पाए, पूरा भारत घोर निराशा में डूब गया। उन्होंने उसको वापस ले लिया और अंधकार और निष्फल क्रोध से भर गया पूरा का पूरा भारत। लेकिन वो नहीं डगमगाए, वो अपनी बात से डिगे नहीं, उन्होंने आगे आंदोलन चलाने से मना कर दिया। सत्य के प्रति निष्ठा, इच्छा शक्ति, त्याग की भावना उन्हें इतिहास के महानतम पुरुषों में शामिल करती है। दक्षिण अफ्रीका के में जेल में बंद थे वो, बाबा बा को पत्र लिख करके उन्होंने एक तरह से पत्नी व्रत पालक का एक तरह से पालन किया था। तो सोमपाल भाई के लिए राष्ट्रीय शाला बनवाने के पैसे वापस कर देना, बाप को जो दान के पैसे मिले थे जमा ना करने का दोषी मानना उन्हें आस्तेय घोषित करता है, मतलब कोई गलती भी हुई है तो उसको स्वीकार करने का भी साहस वो रखा करते थे। उनका सारा का सारा जीवन एक मणि की भांति रहा, जैसा भीतर वैसा बाहर। उनका जीवन प्रसंगों के माध्यम से लेखक ने, उनके जीवन के जो प्रसंग हैं उनके माध्यम से लेखक ने उन्हें एक वैष्णव जन साबित करने के प्रयास किए हैं। गांधी जी से प्रभावित होकर के लेखक जैसे सूत्रात्मक शैली में उनके चरित्र चित्रण करते प्रतीत होते हैं। गांधी जी से विष्णु प्रभाकर जी काफ़ी प्रभावित हैं और उनका चरित्र चित्रण करते हुए इस पूरे के पूरे ध्वनि रूपक में लगते हैं बेटा। इसको प्रसारित करने के लिए एक तरह से जो मुख्यतः सूचना प्रदान करते हैं, जो रेडियो रूपक होते हैं, ध्वनि रूपक होते हैं, वो सूचना प्रदान करते हैं। इनमें साहित्यिकता के धरातल पर ले जाना बहुत कठिन होता है, तो उन्हें साहित्य बनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, सूचना देने वाले होते हैं ध्वनि रूपक। लेकिन प्रभाकर जी ने बहुत वर्षों तक इस बात का अच्छा प्रयास किया ताकि मानवीयता धरातल जो है एक तरह से साहित्य बना रहे, रूपक की रोचकता बनी रहे। इस तरफ लेखक का ध्यान हमेशा रहा है। नरेशन इसका संक्षिप्त है, गतिशील है, भाषा प्रसंग के अनुकूल है। भाषा उन्होंने ऐसी रखी है कि जो प्रसंग के अनुकूल भी है और जो उनकी ऑडियंस है उनको भी समझ में आती रहे। रूपक जो है, शीर्षक जो है उसका बहुत ही सुरुचिपूर्ण माना जा रहा है, क्योंकि रूपक की शुरुआत जो हुई है वो सुरुचिपूर्ण ढंग से हुई है, एक तरह से गीत से शुरुआत हुई है, तो जो शीर्षक है बहुत ही अट्रैक्टिव है। संकलन त्रय की तुलना से मुक्त है, संकलन त्रय इसमें नहीं ध्यान रखा गया है। रूपक स्तुतिकरण की व्यवस्था ध्यान शैली विशिष्ट है। वर्णनात्मक संबंध है, जो संवाद है इसमें उन्होंने संवाद को एक तरह से बोला है और प्रत्यक्ष वर्णन के अभाव में दृश्यों को साकार करता है। जो उनका जो संवाद है दृश्यों को पूरी तरह से हमारे सामने ले आते हैं, बिंब प्रस्तुत कर देते हैं। नाटक का शुरुआत जो हुई है वो ध्वनि रूप ध्वनि से हुई है, एक तरह से भजन से हुई है। वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीर पराई जाने रे से शुरुआत हुई है इसकी।
तो वैष्णव जन विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित ध्वनि रूपक है। इसमें सुमधुर ध्वनि के साथ साथ वैष्णव भजन का गीत सुनाई पड़ता है। इसमें गायक द्वारा प्रारंभ में ही गाया जाता है, शुरुआत में ही गाया जाता है गायक के द्वारा। वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीर पराई जाने रे, पर दुखे उपकार करे तो मन अभिमान ना आ रे रे। यानी कि वैष्णव जन उन्हें कहिए जो दूसरों की पीड़ा को समझते हों और दूसरे के दुख में अगर उसके ऊपर कोई उपकार करें तो उनके मन में कोई अभिमान ना आए। गीत के साथ ही जो सूत्रधार है उसका गंभीर स्वरूप उभर के आता है। वैष्णव जन ईश्वर का वो दीवाना है जो अपने प्रभु को ना तो शब्द से प्राप्त कर सकता है और ना ही शस्त्र से प्राप्त कर सकता है। सत्य के सहारे प्रेम के मार्ग से ही उसकी खोज चलती है। वेद पढ़ने, वर्ण आश्रम धाम का, आश्रम धर्म का पालन करने, कंठी पहनने से, तिलक लगाने से कोई वैष्णव जन नहीं हो सकता। उन्होंने वैष्णव जन के गुण बताए हैं, सत्य और अहिंसा के मार्ग पर चलने वाले बताए हैं वैष्णव जन। वो कहते हैं कि वैष्णव जन तो वो है जो पर दुख भंजक हो। तो गांधी जी दूसरे के दुख को दूर करने वाले हैं, दूसरे के दुख को अपने दर्द, अपना दर्द समझने वाले हैं। हम उन्हें राष्ट्रपिता के नाम से जानते हैं। उनका मुख्य लक्ष्य था, क्या था? मनुष्य के दुख दर्द को दूर करना। स्वाधीनता तो उस लक्ष्य को पाने का साधन मात्र थी। मतलब कि उनका मानना था कि स्वाधीनता मिल जाएगी तो मनुष्य के दुख दूर हो जाएंगे और उनका मकसद स्वाधीनता पाना नहीं था, लोगों के दुख दर्द को दूर करना था। तो विष्णु प्रभाकर जी ने कई उदाहरण देकर के ये साबित किया है कि महात्मा गांधी सच्चे वैष्णव भक्त हैं। वो कुष्ठ रोगियों की सेवा करते थे, मैला साफ करते थे, परचुरे शास्त्री को आश्रम में रखने का प्रश्न जो है उन्होंने सहमति दी, उनको कोई आपत्ति नहीं थी। सभी स्तरों पर गांधी जी ने नई मिसाल कायम की, वो मानवता के पुजारी रहे हैं। विष्णु प्रभाकर ने लिखा कि मनुष्य की सेवा उनके लिए स्वराज से भी बढ़कर के थी और सन उन्नीस सौ सैंतालीस में देश जब आज़ाद हो गया, लेकिन अंग भंग होने के कारण, मतलब देश का बंटवारा हो गया, तो घरों से उजड़ करके लाखों शरणार्थी इधर से उधर भागे तो बापू का दिल टूट गया। कोई कहता था बापू मुझे नौकरी चाहिए, बापू मुझे मकान नहीं मिला, बापू मेरे घर में चोरी हो गई, कोई सुनता नहीं, बापू मेरा बच्चा खो गया, बापू मेरे परिवार का कत्ल हो गया। स्वर जब एक दूसरे पर उलझते हैं तो उनके ऊपर राम नाम का स्वर छा जाता है। मतलब वो कहते थे कि राम का नाम स्मरण करो, उनके पास और कोई उपचार इसमें नहीं बचता था। तो ये था बेटा रूपक वैष्णव जन, जिसमें कि महात्मा गांधी के बारे में बताया गया है कि वो किस प्रकार से वैष्णव जन थे, उनके जीवन के कुछ प्रसंग लिए गए हैं, कुछ घटनाएं ली गई हैं और ये बताया गया है कि पर दुख कातर थे, वो दूसरों के दुख को दूर करने की कोशिश करते थे, दूसरे के दुख को अपना समझते थे और इस सबको करते हुए भी वो कभी भी गर्व नहीं करते थे, अपने ऊपर घमंड नहीं करते थे। तो ये था बेटा आपका ध्वनि रूपक वैष्णव जन। ध्वनि रूपक क्या होता है ये भी मैंने आपको समझाया। कहीं कुछ डाउट हो तो बेटा आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और चैनल बेटे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए। Have a great day ahead. जय हिंद, जय भारत।